प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel RP study में। तो जो भी विद्यार्थी Pashu Parichar एग्जाम 2024 की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, Pashu Parichar एग्जाम 2024 की तैयारी करने वाले सभी साथियों के लिए ये क्लास बड़ी इंपॉर्टेंट है। क्लास को आपको ध्यान से कंप्लीट पूरा देखना है और लास्ट में कमेंट करना है कितने प्रश्न आपके सही होते हैं। आज हम दोस्तों Pashu Parichar के भाग बी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं। आपको पता है दोस्तों आपका एग्जाम बहुत नज़दीक आ चुका है, तो ये दोस्तों आपके एग्जाम के लिए रामबाण प्रश्न है, बड़े इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इस क्लास को मिस मत कीजिए, क्लास को पूरा देखिए और खुद का मूल्यांकन कीजिए। तो चलिए विद्यार्थियों क्लास का शुभारंभ करते हैं। क्लास का पहला ही क्वेश्चन आपके सामने पशुओं से संबंधित है। इनमें से किनका संबंध पशुओं से? नूजणों, जीर्णपोष, नाथ या उपरोक्त सभी। तो देखो विद्यार्थियों, नूजणों क्या होता है? जब दूध निकालते हैं, है ना, गाय या भैंस को दूहते हैं, उसमें क्या करते हैं दोस्तों, पैर और पूंछ को बांधने की रस्सी होती है उसे नूजनों कहते हैं, ठीक है। जीर्ण पोष भी इनका संबंध है, नाथ भी है, मतलब यहाँ पर तीनों क्या है, तीनों का संबंध पशुओं से है। ऑप्शन डी आपका सही है। जो भी ऑप्शन डी कमेंट करा, डी ऑप्शन आपका सही है। अगला प्रश्न पूछा, मुर्गियों में बधियाकरण के लिए कौन सा हार्मोन उत्तरदायी होता है? कमेंट करेंगे साथियों, मुर्गियों में बधियाकरण के लिए कौन सा हार्मोन उत्तरदायी होता है? देखिए, डाई इथाइल मिथाइल पैराथियान या दोस्तों डाई इथाइल स्टील बैट्रोल या इनमें से कोई नहीं। मुर्गियों में बधियाकरण के लिए कौन सा हार्मोन उत्तरदायी होता है विद्यार्थियों? वो आपका ऑप्शन सी। जो भी ऑप्शन सी कमेंट करा है, सी ऑप्शन आपका सही है। अगला पूछा है दोस्तों, कृत्रिम गर्भाधान के लिए वीर्य का एकत्रण उपयुक्त समय है। दोस्तों कृत्रिम गर्भाधान के लिए वीर्य का एकत्रण है, उसका उपयुक्त समय क्या रहता है? प्रातःकाल, दोपहर, शाम या रात? तो बिल्कुल प्रातःकाल क्या रहता है दोस्तों, इसके लिए उपयुक्त समय रहता है। जो भी ऑप्शन ए कमेंट करा सही है। क्लास को ध्यान से पूरा देखना, ठीक है। बधियाकरण की विधि है, इनमें से कमेंट करना है। बधियाकरण की विधि कौन सी है? सर्जिकल बधियाकरण, बोर्डियो कॉन्स्ट्रेट, रबर की अंगूठी या उपरोक्त सभी। बधियाकरण की उपयुक्त विधि क्या है? सर्जिकल भी है, ऑप्शन बी भी है और ऑप्शन सी भी है। मतलब यहाँ पर क्या रहेगा? ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी ऑप्शन आपका सही है। अगला पूछा है दोस्तों आपसे, ऊंट की कौन सी नस्ल समुद्र में तैरना पसंद करती है? कमेंट करेंगे, है ना, इनमें से कौन सा ऊंट है वो समुद्र में तैरना पसंद करता है? नाचना, खराई, मेवाड़ी या जैसलमेरी? तो देखो खराई दोस्तों होती है ना, ये क्या है? खराई ऊंट की नस्ल होती है जो कि क्या करती है दोस्तों, समुद्र में तैरना पसंद करती है। जो भी ऑप्शन बी कमेंट कर रहा है, बी ऑप्शन आपका सही है। अगला प्रश्न क्या पूछा दोस्तों आपसे, लंगड़ा बुखार रोग में पक्षियों से आवाज आती है, उसे क्या कहते हैं? डब, लब, स्मैकिंग या दोस्तों क्रिपेटेटिंग। फटाफट कमेंट करेंगे साथियों, लंगड़े बुखार में जो पक्षियों से आवाज आती है उसे क्या कहते हैं विद्यार्थियों? उसे दोस्तों क्रिपेटेटिंग कहते हैं। जो भी ऑप्शन डी कमेंट कर रहा है, डी ऑप्शन आपका सही है।
ये दोस्तों डब और लब क्या है? ये हृदय की धड़कन होती है और इसमें क्या होती है? होठों की आवाज़ होती है। और क्रिपेटेटिंग क्या होती है दोस्तों? ये लंगड़े बुखार में पक्षियों से आवाज़ आती है। ठीक है, ऑप्शन डी आपका सही है। अगला सवाल, मसाइयों का प्रसिद्ध मसाई मारा नेशनल पार्क कहाँ पर है? तंजानिया में, कीनिया में, युगांडा में या सोमालिया में? मसाई मारा नेशनल पार्क कहाँ पर है? कीनिया में। जो भी कीनिया कमेंट कर रहा, कीनिया ऑप्शन आपका सही है। अगला पूछा दोस्तों, मुर्गियों में विटामिन ए की आपूर्ति के लिए क्या देते हैं? मुर्गियों में दोस्तों ना विटामिन ए की पूर्ति के लिए उन्हें क्या दिया जाता है? हरा चारा, मक्का, चावल का भूसा या उपरोक्त सभी। तो उन्हें क्या देते हैं? हरा चारा देते हैं विद्यार्थियों। मुर्गियों में विटामिन ए की आपूर्ति के लिए उन्हें क्या खिलाया जाता है? हरा चारा खिलाया जाता है। अगला प्रश्न क्या पूछा दोस्तों आपसे, जयपुर में कहाँ वेटरनरी क्लिनिक, क्लिनिक कॉम्प्लेक्स का निर्माण किया गया है? जयपुर में कहाँ पर साथियों वेटरनरी क्लिनिक कॉम्प्लेक्स का निर्माण किया गया? सांगानेर में, जामडोली में, बस्सी में या दूदू में? तो सही उत्तर रहेगा जामडोली में। जामडोली में साथियों क्या है? वेटरनरी क्लिनिक कॉम्प्लेक्स का निर्माण किया गया है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है। अगला प्रश्न पूछा है, किस भेड़ को मांस के रूप में प्रयोग में लिया जाता है? है ना, किस भेड़ को मांस के रूप में प्रयोग में लिया जाता है? चौकला, मगरा, सोनाड़ी या जैसलमेरी? तो सोनाड़ी को चनोथर भी कहते हैं। इसे दोस्तों चनोथर भी कहा जाता है और इसका उपयोग है वो क्या है? मांस के रूप में लिया जाता है। अगला सवाल पूछा दोस्तों आपसे, पशु सीटी स्कैन से संबंधित देश का पहला राज्य है। पशु सीटी स्कैन संबंधित देश का पहला राज्य कौन सा है? गुजरात, राजस्थान, पंजाब या उत्तर प्रदेश? तो सही उत्तर रहेगा राजस्थान। क्या है दोस्तों? पशु सीटी स्कैन संबंधित देश का पहला राज्य है। ठीक है, जिसने भी क्लास को लाइक नहीं किया है, एक बार सभी साथी क्लास को लाइक और शेयर करें और सब्सक्राइब करें। अगला सवाल क्या पूछा आपसे, भैंस का जंतु वैज्ञानिक नाम क्या है? भैंस का जंतु वैज्ञानिक नाम क्या है दोस्तों? बॉस इंडिकस, कपरा इरिकस, बबेलिस बुबेलस या टारस। तो भैंस का दोस्तों है ना वैज्ञानिक नाम क्या होता है? देखो बॉस इंडिकस क्या है? देसी गाय का वैज्ञानिक नाम है। केपरा इरिकस है, ये बकरी का वैज्ञानिक नाम है। ठीक है, और बुबेलिस, बुबेलिस बुबेल से किसका है? ये भैंस का नाम है वैज्ञानिक। जो भी भैंस कमेंट करा सी बता रहा है, सी ऑप्शन आपका सही है। ठीक है, और बॉस टारस क्या होता है? विदेशी गाय का वैज्ञानिक नाम होता है। यहाँ पर ऑप्शन आपका सही है, ठीक है ना, ऑप्शन सी आपका सही है कि भैंस जंतु का वैज्ञानिक नाम क्या है विद्यार्थियों? बुबेलिस बुबेलस। अगला सवाल, पशुओं को नियंत्रित करने के लिए किसका उपयोग करते हैं? बुश होल्डर या bull holder, bull nose ring या एंटी काउंट कीकर या उपरोक्त सभी का। दोस्तों पशुओं को नियंत्रित करने के लिए किसका उपयोग करते हैं? तीनों का उपयोग करते हैं। जो भी ऑप्शन बता रहा है डी, उपरोक्त सभी ऑप्शन सही है, ठीक है ना, ऑप्शन डी आपका सही है। अगला सवाल, नाचना एक नस्ल है, ऊंट की, बकरी की, गाय की या भेड़ की? तो नाचना क्या है? बिल्कुल ऊंट की नस्ल है, जैसलमेर की प्रसिद्ध है। ऑप्शन ए आपका सही है।
निम्न में से एक कुबड़ वाले ऊँट को क्या कहते हैं, है ना? एक कुबड़ वाले ऊँट को क्या कहते हैं, फटाफट कमेंट कर देंगे साथियों, जिसमें एक कुबड़ होती है। तो वो दोस्तों क्या कहलाता है आपका? कैमोलस ड्रोमेलियसस। बिल्कुल ये क्या है दोस्तों आपका? एक कुबड़ वाला ऊँट होता है विद्यार्थियों, ठीक है। और सेकंड नंबर पे जो आपका कैमोलस ब्रिटियन से, ये क्या है? दो कुबड़ वाला ऊँट है, ठीक है। और क्या पर हाइड्रिकस क्या है? बकरी है। मतलब यहाँ पर ऑप्शन ए आपका सही है। अगला प्रश्न क्या पूछा दोस्तों आपसे? आपसे पूछा है वॉल सोल्टर्स, है ना, वॉल सोल्टर डिसेशन किस रोग का उपनाम है? रिंडरपेस्ट का, गलघोटू का, रेबीज का, एंथ्रेक्स का। बिल्कुल, तो यहाँ पर एंथ्रेक्स का दोस्तों ये क्या है? उपनाम होता है। जो भी ऑप्शन डी कमेंट कर रहा है, डी ऑप्शन आपका सही है। अगला सवाल आपसे क्या पूछा दोस्तों, देखिए आयरशायर, आयरशायर नस्ल की गाय कहाँ पाई जाती है? आयरशायर नस्ल की गाय होती है ये कहाँ पाई जाती है? ऑस्ट्रेलिया में, स्कॉटलैंड में, स्विट्जरलैंड में या नीदरलैंड में? तो सही उत्तर स्कॉटलैंड में। जो भी ऑप्शन बी कमेंट करा, बी ऑप्शन सही है। अगला सवाल दोस्तों पूछा है, क्या पूछा है? करण स्विस गाय की संकर नस्ल का किसका क्रॉस है? बताओ भाई, करण स्विस गाय की संकर नस्ल है ये किसका क्रॉस है विद्यार्थियों? Jersey cross Rathi, brown Swiss cross Sahiwal, brown Swin, brown Swiss cross Haryanvi या फ्रीजन क्रॉस थार पारकर। तो बिल्कुल करण स्विस गाय है ये क्या है दोस्तों? ब्राउन, ब्राउन स्विस एंड आपका साहिवाल का क्रॉस है, ठीक है। अगला पूछा दोस्तों, भेड़ व ऊन विभाग की स्थापना कब हुई? भेड़ और ऊन विभाग की स्थापना कब हुई आपकी? उन्नीस सौ सड़सठ में, उन्नीस सौ बहत्तर में, उन्नीस सौ उनसत्तर में या उन्नीस सौ साठ में? भेड़ व ऊन विभाग की स्थापना है वो हुई है उन्नीस सौ उनसत्तर में। जो भी यहाँ पर सी कमेंट कर रहा है सी सही है, ठीक है ना, सी ऑप्शन आपका सही रहेगा। अगला पूछा, सर्रा रोग मुख्यतः किस पशु में होता है? सुअर में, मुर्गी में, ऊंट में या कुत्ते में? सर्रा रोग दोस्तों जो होता है वो किसमें होता है? ऊंटों में होता है। सर्रा रोग होता है वो ऊंटों में होता है। अगला सवाल पूछा है, बिल्कुल टोगनबर्न है ना, टोगनबर्ग है ये किसकी नस्ल है विद्यार्थियों? भेड़ की, शहरी बकरी की, विदेशी बकरी की या सुअर की? टोगनबर्ग होती है दोस्तों आपकी ये क्या है? विदेशी बकरी की नस्ल है। ऑप्शन सी आपका सही है। जिसने भी क्लास को लाइक नहीं किया है दोस्तों, क्लास को फटाफट लाइक करें और शेयर करें, ठीक है ना। अगला सवाल दोस्तों, मादा सुअर जो एक बार भी गर्भित नहीं हुई है उसे इसे मांस के लिए काम में लिया जाता है, उसे क्या कहते हैं विद्यार्थियों? तो बिल्कुल उसे क्या कहते हैं? उसे गिल्ट कहते हैं। ऑप्शन ए आपका सही है। अगला पूछा, जुगली करने वाले पशुओं में यथार्थ आमाशय होता है। जुगली करने वाले पशुओं में आमाशय कौन सा होता है? रुमेन, रेटिकुलम, एवोमेजम या ओमेजम?
जुगाली करने वाले पशुओं में दोस्तों है ना, उसमें कौन सा आमाशय होता है? उससे बिल्कुल एबोमेसम होता है। जो भी एबोमेसम कमेंट कर रहा है ऑप्शन सी आपका सही है, ठीक है। अगला सवाल, गोदना द्वारा चिन्हित करने, चिन्हित करने के लिए एस का कौन सा अंक काम में लिया जाता है, है ना दोस्तों। गोदना द्वारा चिन्हित करने के लिए एस का कौन सा दोस्तों अंग है वो काम में लिया जाता है। फटाफट कमेंट कर देंगे साथियों, बहुत ही अच्छा प्रश्न पूछा है। तो बिल्कुल आपका क्या है यहाँ पर उत्तर आ रहा है, कौन सा अंग? बिल्कुल पशु का दोस्तों जो अंग होता है कान, वो कान का उपयोग करते हैं, ध्यान रखना। अगला सवाल पूछा दोस्तों, गर्भित गाय को दिया जाने वाला अतिरिक्त आहार कहलाता है। बताओ भाई, गर्भित पशु को दिया जाने वाला अतिरिक्त आहार क्या कहलाता है? देखिए फलसिंग, स्टीमिंग ऑफ, डिबिंग या इनमें से कोई नहीं। तो उसे दोस्तों क्या कहते हैं? उसे दोस्तों स्टीमिंग ऑफ कहते हैं। बिल्कुल ऑप्शन बी आपका सही है। और डिबिकिंग क्या होता है? इसमें चोंच को काटते हैं, चोंच को काटना डिबिकिंग कहलाता है, ठीक है। अगला सवाल, बछड़े को मां से अलग रखकर पालना कहलाता है। विनिंग, सकलिंग, नकलिंग या इनमें से कोई नहीं। बछड़े को दोस्तों अगर मां से अलग रखेंगे ना तो गाय अधिक दूध देती है और अधिक समय तक बिल्कुल दूध देने स्टार्ट रखती है वो, ठीक है ना। अब देखिए बछड़े को मां से अलग पालना मतलब विनिंग हो जाएगा। जो भी विनिंग कमेंट करा, विनिंग ऑप्शन आपका राइट है। सकलिंग क्या होता है? बछड़े को मां के साथ रखकर पालना। नकलिंग क्या होता है? गाय और भैंस के दूध निकालने की विधि है, ठीक है। तो यहाँ पर सही उत्तर क्या रहेगा? विनिंग ऑप्शन आपका सही है। अगला पूछा है ग्रूमिंग, है ना, ग्रूमिंग होता है त्वचा को साफ करना, दूध निकालना, पशु को गिराना या पशु का चयन करना। ग्रूमिंग दोस्तों क्या होता है? ये त्वचा को साफ करना है ना, पशु की त्वचा को साफ करना क्या कहलाता है? ग्रूमिंग कहलाता है। अगला सवाल दोस्तों पूछा है चंगथंगी व चेंगू किस पशु की नस्ल है? खरगोश की, गाय की, बकरी की या ऊँट की? चंगथंगी और चेंगू ये क्या है दोस्तों? बकरी की नस्ल है। जो भी बकरी कमेंट करा बकरी सही है। अगला सवाल पूछा है दोस्तों, कुत्ते के काटने कितने दिन बाद सामान्यतः रेबीज के लक्षण उभरने की संभावना रहती है? देखो कुत्ते के काटने से कौन सा रोग होता है? रेबीज रोग होता है विद्यार्थियों। अब देखिए ये समस्या है ना, ये बिल्कुल कितने दिन बाद आती है? तो वो आपकी बिल्कुल 10 से लेकर 90 दिन के बीच में क्या है लक्षण उभरने की जो क्या रहती है संभावना रहती है। ध्यान रखना 10 से लेकर 90 दिन। आगे बढ़ते दोस्तों अगला सवाल, ऊँटनी के दूध के सेवन से किस रोग का बचाव होता है? वायु रोग, पेट रोग, शिरा रोग या मधुमेह रोग? तो देखो मधुमेह रोग होता है ना, बिल्कुल मधुमेह रोग का दोस्तों इलाज क्या है? ऊँटनी के दूध का सेवन करना, ठीक है। अगला सवाल पूछा दोस्तों, स्पेलेनिक जवर का दूसरा नाम है एफएमडी, रानीखेत, मिल्क जवर या एंथ्रेक्स। तो यहाँ पर सही उत्तर एंथ्रेक्स क्या है दोस्तों? स्प्लेनिक जवर का दूसरा नाम है। अगला पूछा, किस बीमारी के पश्चात मृत पशु के शरीर को चूने के साथ दफना दिया जाता है या दबा दिया जाता है? देखिए तपेदिक, एंथ्रेक्स, मलेरिया या ब्लैक क्वार्टर।
तो देखो यहाँ पर जो दोस्तों क्या होता है, एंथ्रेक्स कमेंट कर रहे हैं, क्या बात है, क्या बात है। एक बार सभी कमेंट करें साथियों, सभी कमेंट करेंगे कौन सा ऑप्शन आपका सही है, एंथ्रेक्स ऑप्शन आपका राइट है। अगर पशु में एंथ्रेक्स बीमारी होती है और मर जाता है तो उसको क्या है, चूने के साथ में दोस्तों बिल्कुल सोने के साथ दबाना चाहिए, ठीक है। अगला सवाल दोस्तों आपके सामने क्या पूछा है, सर्रा रोग के खोजकर्ता कौन थे? सर्रा रोग ऊँटों में होता है ना, इसकी खोज किसने की थी विद्यार्थियों? तो वो दोस्तों ग्रिफिथ एंजाइम ने, किसने? ग्रिफिथ इवांस ने की थी। ऑप्शन बी आपका सही है। अगला पूछा है ऊँट किस प्रकार का पशु है? रूमेटिंग, नॉन रूमेटिंग, स्यूडो रूमेटिंग या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ऊँट क्या होता है दोस्तों? स्यूडो रूमेटिंग होता है। जो भी ऑप्शन सी कमेंट करा, सी ऑप्शन आपका सही है। अगला पूछा दोस्तों, टोकार कोलिया है, टोकोर कोलिया किस रोग से संबंधित है? जहरबाज से, गलघोटू से, या दोस्तों जोहनिस बीमारी से, या टिम्पेनाइटिस मतलब आपरे से। तो देखो ये जो रोग होता है इसका संबंध आपरे से, किससे है? आपरे से विद्यार्थियों हैं। अगला सवाल आपके सामने, राष्ट्रीय पशु पोषण और विज्ञान और शरीर विज्ञान संस्थान कहाँ पर है? बेंगलुरु में, कोचीन में, बैरकपुर में, अविका नगर में। राष्ट्रीय पशु पोषण और शरीर विज्ञान संस्थान कहाँ पर है? बेंगलुरु में। जो भी ऑप्शन ए कमेंट करा है ऑप्शन ए सही है। अगला सवाल पूछा दोस्तों आपसे, क्या पूछा है? पाटनवाड़ी नस्ल की भेड़ जो अपनी होजरी ऊन की उपभोक्ता के लिए प्रसिद्ध है, है ना, वो कहाँ पाई जाती है? पाटनवाड़ी भेड़ कहाँ पाई जाती है? गुजरात में। पाटनवाड़ी भेड़ की नस्ल है ये गुजरात में पाई जाती है। अगला पूछा पंच कल्याणी, पंच कल्याणी नस्ल है वो किसकी है? भैंस की, गाय की, भेड़ की या बकरी की? तो पंच कल्याणी दोस्तों क्या है? भैंस की नस्ल है। जो भी भैंस कमेंट कर रहा है भैंस ऑप्शन आपका सही है। रेड क्वार्टर फीवर रोग है, रेड क्वार्टर फीवर रोग है, ये बिल्कुल कैसा रोग है? तो यहाँ पर जाना ये क्या है दोस्तों आपका? बेबी सोशियोसिस, ठीक है ना। जो भी ऑप्शन सी कमेंट कर रहा सी सही है। अगला दोस्तों क्या पूछा आपसे? आपसे पूछा ट्विच किस जानवर को नियंत्रित करने में काम आती है? जो ट्विच होती है ना, इससे कौन सा जानवर नियंत्रित किया जाता है? गाय, घोड़ा, बिल्ली या कुत्ता? तो ट्विच होती है क्या होती है? घोड़े को नियंत्रित करने में काम आती है। घोड़े को इससे क्या करते हैं? कंट्रोल करते हैं, ठीक है। अगला सवाल क्या पूछा दोस्तों आपसे? आपसे पूछा है रिफुस विधि है घोड़े को गिराने की, बकरी को नियंत्रित करने की, भेड़ को नियंत्रित करने की या गाय को गिराने की। तो ये क्या होती है दोस्तों? रिफुस है, ये गाय को गिराने की विधि होती है। अगला सवाल पूछा किस जानवर का अंडा से बादाम के आकार का होता है? इनमें से बताना है कि भाई किस जानवर का है ना अंडा से क्या होता है? बादाम के आकार का होता है। बकरी, घोड़ी, भेड़ या गाय? तो भेड़ का जो अंडा से बिल्कुल होता है क्या होता है दोस्तों? बिल्कुल बादाम के आकार का होता है, ठीक है। अगला सवाल, अच्छी साइलेज का पीएच होता है। अच्छी साइलेज का पीएच क्या होता है? 4.2 से लेकर 4.5।
ठीक है दोस्तों, जिसको भी वीडियो पसंद आ रही है वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें चैनल को। आपका एग्जाम तक ऐसी ऐसी वीडियो रेगुलर मिलती रहेगी। अगला सवाल पूछा दोस्तों आपसे, पैराक्रेटिस नामक रोग सुअर में किस खनिज तत्व की कमी से होता है? मैग्नीज की कमी से, जिंक की कमी से, कॉपर की कमी से या दोस्तों मोलिब्डेनम की कमी से। तो बिल्कुल ध्यान रखना ये क्या होता है, जिंक की कमी से होता है। ठीक है ना, जिंक की कमी से दोस्तों कौन सा रोग होता है सुअर में दोस्तों? पैराकेराटोसिस। ठीक है, अगला सवाल पूछा है दोस्तों, निम्न में से कौन सा राज्य भारत में अंडों का उत्पादन सर्वोच्च स्थान पर है? भारत में सर्वाधिक अंडों का उत्पादन कहाँ से होता है? आंध्र प्रदेश से। कहाँ से? आंध्र प्रदेश से। और राजस्थान में सर्वाधिक अंडों का उत्पादन कहाँ से होता है? अजमेर से। इसलिए अजमेर को अंडों की टोकरी कहते हैं। ठीक है, अगला सवाल पूछा, विश्व में सर्वाधिक गोजातीय जनसंख्या वाला देश है। सर्वाधिक गोजातीय, सर्वाधिक गायें कहाँ पर हैं? ब्राजील में। जो भी ब्राजील कमेंट करा, ब्राजील सही है। अगला, मुर्गों की प्रजनन क्षमता समाप्त करना कहलाता है कैपोन, कैपेनाइजेशन, ब्रायलर या कैथीटर। तो बिल्कुल दोस्तों ध्यान रखना, मुर्गों की प्रजनन क्षमता समाप्त करना क्या कहलाता है? उसे दोस्तों कहते हैं कैपेनाइजेशन। जो भी यहाँ पर बी कमेंट कर रहा है, बी ऑप्शन आपका सही है। अगला पूछा, बीमार पशु का स्वस्थ पशु कर स्वस्थ पशु से चुनकर अलग करना कहलाता है। बीमार पशु का ना स्वस्थ पशु से चुनकर अलग करना, उसे क्या कहते हैं? उसे कलिंग कहते हैं, है ना, उसे अपन क्या कहते हैं? कलिंग कहा जाता है। अगला पूछा दोस्तों आपसे, मुर्गियों में चोंच को काटने की क्रिया कहलाती है। अभी मैंने बात की थी, चोंच काटने की क्रिया क्या कहलाती है? डिबिकिंग कहलाती है। जो भी ऑप्शन बी कमेंट कर रहा है, बी ऑप्शन आपका सही है। अगला पूछा है, एक दूसरे पशु है ना के बाल खाना कहलाता है। बताओ भाई, एक दूसरे पशु के बोल बाल खाते हैं उसको खाना क्या कहते हैं दोस्तों उसे? उसे दोस्तों पिलोफेजिया। ऑप्शन बी आपका सही है। ये आपकी क्लास थी विद्यार्थियों, आप कमेंट करें ये क्लास आपको कैसी लगी और आपके 50 प्रश्नों में से कितने क्वेश्चन सही हुए। ये क्लास डेली आती है, एक क्लास मॉर्निंग 8 बजे, एक क्लास दोपहर 2 बजे और एक क्लास शाम को फिर से 9 बजे। ठीक है, 9 बजे ये क्लास आती है शाम को। और ये आप सारी क्लास देखिए और बढ़िया तैयारी कीजिए क्योंकि आपका एग्जाम बेहद नज़दीक आ चुका है। चलिए विद्यार्थी, मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।